आज हम बनाएंगे भरवा भिंडी वो भी एकदम आसान तरीके से इसे बनने में सिर्फ साथ से आठ मिनट लगते हैं और बहुत टेस्टी बनकर तयार होती है तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं तो असलाम अलेकूं कैसे हैं आप सब आई होप कि आप सब अच्छे टियार होती है लेकिन अगर इनको कुछ और नए तरीके से बनाया जाए तो यह बहुत टेस्टी बनकर तयार होती है तो विंड्डीों को साइट से कट करने के बाद हम भिंडी को लेंगे और उसमें बीच में एक कट लगाएंगे जिसमें की हम इसमें मसाला भरेंगे कारेंडर नुक्रिबिल स्वोन हzung फ्रेज़ we Show तो कारिंडर अड़िए तडी एर कायो हथ तेबलिस्पून इसमें हमसॉल्ट एट करेंगे और अशूं मbourgत्राइड करेंगे 12 वेस्पवोन हम तरुकंटक से कुट हुआ करेंगे 2 टेबल स्पून आयल कर लेंगे मसाले मैं अच्छे से छिपल को और अड्ट करेंगे ञांकर टाउ करेंगे मिक्सके अगर मसाले में हमारा शीन तुम को दो नेकिता है इसमें क्ट लेटाए है उसमें इस मश्रत् hanno देंगे और मशले को बिंडी में भरने के बांसको अलका सब प्रैस कर देंगे जिससे कि मशले बहार ननिकले और इसको मब्ला करना बहुत जरूरी है और इस तरिके से हम सारी जैकर बिंडी को तईयार लएं में इम्मुनिटी स्ट्रॉंग करने में भिंडी काफी मददगार होती है और साथ ही साथ इसके इनकोप यह ठीक रखने में काफी मदद करती है अब हम लेंगे एक पैन में दो बड़े चम्मच ऑईल और अच्छे से गरम कर लेंगे जिसे कि इसमेल निकल जाए अच्छे से ग करते टाइम हमें एक बात का ध्यान रखना है कि भिंडियों को हलकी हाथ से चलाना है अगर हम इनको थोड़ा जली जली चलाएंगे तो इसको हमने मसाला भरा है वह सब निकल जाएगा अब हम भिंडी को 5-6 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर कवर करके रख देंगे और 5-6 मिनट हो चुके हैं 5-6 मिनट बाद हम भिंडी को दूसरी साइट से पलट देंगे हलके हाथों से जिसे की दूसरी साइट से भी कुक हो जाएं भिंडी को पलट के हम इसको फिर से 5-6 मिनट के लिए कवर करके लो टू मीडियम गैस पर रख देंगे पास से 6 मिनट हो चुके हैं और यह देखे हमारी भिंडी भी एकदम बनकर तयार हो चुकी हैं एकदम मज़ेदार लजी और इन्हें बनने में भी टाइम नहीं लगता जट पट यह बनकर तयार हो जाती हैं और इनके टेस्ट की तो मैं आप से क्या कहूं आप एक बार ट्राइ कीजिएगा और इसके बाद मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मिंडी बनकर तयार हैं अब इनको सर्फ कर लेते हैं बिंडियो के इतने फायदे हैं कि आपको हफते में दो बार तो यह ज़रू बनानी चाहिए रेसिपी को ज़रूर ट्राइ अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए आयने तो सब्सक्राइब करके जाएगा साथी बैल आइकन प्रेस के जिए जिससे कि मेरी सारी वीडियो के नोटिफिक्शन आप तक जल पहुंचाएं अब मैं मिलती हूँ आपको अपनी सब्सक्राइब के साथ तब तक रखें अपना खयाल टेक केर बाई अलाहाफिज थैंक्स फर वाचिंग